Hello friend, welcome back to my YouTube channel H S C study point by S K. आज हम बात करेंगे how to calculate S W L of three and four leg bridle hitch. तो Bridle Hitch का मतलब क्या होता है, अगर दो लेग से ज़्यादा अगर लेग लगाए जाते हैं, जैसे कि कोई लोड है जिसमें इसमें देख रहे हैं एक कनेक्शन है, दो कनेक्शन है, तीन कनेक्शन है, यानी दो से ज़्यादा हो गया तो ये Bridle Hitch में आएगा। या इसी तरह यहाँ पे देख रहे हैं एक दो तीन चार, तो ये Bridle Hitch में आएगा। हो सकता है एक बीच में भी यहाँ भी आ जाए, यहाँ भी आ जाए, यहाँ भी आ जाए और यहाँ भी आ जाए। अगर लोड बहुत ज़्यादा हैवी है तो उसके लिए उसको बैलेंस करने के लिए अगर हुकिंग पॉइंट यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो ये सब क्या है, अगर दो से ज़्यादा अगर स्लिंग लेग उसमें लगते हैं तो ऐसे अरेंजमेंट को Bridle बोलते हैं। और ये थ्री और Four Leg Bridle Hitch के बारे में हम बता रहे हैं। तो इसका फॉर्मूला के जाने आज जानने वाले हैं, calculate S W L of three and four leg bridle hitch. इसका फॉर्मूला क्या होता है, चलिए उसको समझते हैं। S W L of three and four leg bridle hitch का फॉर्मूला जो होता है SWL का, S W L of single vertical hitch into H, H का मतलब हो गया ये, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक हुकिंग पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, एल होगा numbers of legs, sorry sling, L का length, sling of length of the sling L हो गया, आई इंटू एन हुआ नंबर्स ऑफ लेग्स कितने हैं वन टू थ्री, इसमें कितने वन टू थ्री फोर। तो इस तरह से है यहाँ पे। अब हम यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है कि S W L single vertical hitch निकालेंगे कैसे, तो उसके लिए फॉर्मूला यहाँ पे मैंने दे दिया है। सिंगल वर्टिकल हिच का SWL जो होता है breaking strength of the sling and divided by factor of safety. तो breaking strength of the sling का जो होता है वो मैन्युफैक्चर के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, और Safety ऑफ फैक्टर जो वायर रोप स्लिंग का होता है, वायर रोप का, वो होता है फाइव। तो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ तो मैन्युफैक्चर द्वारा फिक्स किया जाए वो यहाँ पे लिख देंगे और divided by factor of safety लिख देंगे, तो यहाँ पे S W L of single vertical hitch निकल जाएगा। या कहीं कहीं लिखा हुआ भी हो सकता है, अगर डायरेक्ट लिखा हुआ है सिंगल वर्टिकल हिच का SWL इतना है तो वहाँ पे आप पुट कर देंगे। बाकी इस फिगर में आपको H into L, H by L into N है जो ऑलरेडी यहाँ पे दिख रहा है। तो ये हुआ formula how to calculate S W L of three and four leg bridle hitch. अब इसमें Bridle Hitch में कुछ कैरेक्टरिस्टिक है जिसको जानना जरूरी है, इसमें कुछ नोट पॉइंट है जिसको जानना। सबसे पहले है कि Bridle Hitch में होता है क्या, in case of bridle hitch having numbers of sling more than two, तो मैं बताया दो से ज्यादा होगा तो भी Bridle Hitch उसको बोलेंगे। In this case length of the sling can not be ideally equal. तो इसका मतलब है कि इस केस में सारे स्लिंग एक जैसे नहीं हो सकते, एक लेंथ में नहीं होगा। क्यों, यहाँ से समझाते हैं। ये सर्कुलर है, तो इस केस में यहाँ पे स्लिंग एक दूसरे से इक्वल हो सकते हैं, लेकिन इस केस में एक दूसरे से इक्वल नहीं हो सकते। यहाँ लगाया, यहाँ लगाया, यहाँ लगाया तो यहाँ पे इक्वल होने की संभावना हो सकती है, लेकिन अगर स्लिंग को यहाँ लगाया जाए या स्लिंग को फिर यहाँ से लगाया जाए तो यहाँ से यहाँ इसकी डिस्टेंस कम हो जाएगी, इधर से इधर इसकी डिस्टेंस कम हो जाएगी, इसका भी डिस्टेंस यहाँ कम हो जाएगा। तो इसमें जो है दो से ज़्यादा जैसे ही हो जाएगा तो इस केस में क्या हुआ, स्लिंग का लेंथ है जो आइडियली इक्वल नहीं रहेगा, एक दूसरे से थोड़ा डिफर करेगा, ये जानना जरूरी है। और जब डिफर करेगा तो इसका मतलब क्या होता है, मीन्स लोड में भी carried by the two shorter leg, यानी लोड जो उठाया जाएगा वो जो दो शॉर्टर लेग जो रहेगा उससे उठाया जाएगा। अदर जो लेग बचेंगे जो कि लेंथ में ज़्यादा है वो बैलेंस ओनली लोड को ओनली यहाँ पे क्या करेगा, बैलेंस करेगा, वो लोड को कैरी नहीं कर, सिर्फ बैलेंस के लिए होता है, बाकी मेन रूप से दो कैरी करने वाला यहाँ पे दो ही होता है। तो इसका ध्यान रखना है। आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। तो चलिए मैं आपसे यहाँ पे रिक्वेस्ट जरूर करूँगा, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। तो चलिए आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।